Hello guys, welcome to my channel. तो आज हम बात करने वाले हैं A Boss and A Babe The Series episode 5 के spoiler और preview के बारे में। तो पिछले एपिसोड के मुताबिक चेयर गन के साथ रहना चाहता था, इसलिए गन चेयर को अपने घर पर लेकर जाता है, जहां पर ड्रिंक्स देखकर चेयर ड्रिंक करने की जिद करता है। फिर अगली सुबह जब वह नींद से जागता है तो वो देखता है कि वो गन की बाहों में सोया हुआ है और वो सोचने लगता है कि वो रात को उसने क्या किया था। तो गन चेयर को रात की इंसिडेंट को लेकर टीज करता है, इसलिए चेयर गन से कहता है क्या आप रात के बारे में भूल सकते हो? पर गन कैसे भूल सकता है, क्योंकि ड्रिंक करने के बाद चेयर बहुत ही क्यूट लग रहा था। इसके बाद जब वह दोनों ऑफिस जाते हैं तो उस दिन भी पॉशचे गन से मिलने आता है और गन के लिए लंच लेकर आता है। ऑफिस के सभी लोग पॉशचे को गन के कैबिन में बहुत देर तक देखकर गॉसिप करने लगते हैं और वो लोग जानना चाहते थे कि गन और पॉशचे अंदर क्या कर रहे हैं। इन सब बातों से चेयर को गुस्सा आता है और वो सभी के बीच में से उठकर चला जाता है। फिर जब चेयर वॉशरूम में खुद से ही गन और पॉशचे को लेकर बात कर रहा था तो गन आकर सुन लेता है और चेयर से पूछता है कि वो क्या कर रहा है। पर चेयर गन की बातों का कोई रिस्पॉन्स नहीं करता और गन को एटीट्यूड दिखाकर बाहर से चला जाता है और चेयर की ऐसी बचपने वाली जेलसी को देखकर गन को हंसी आ जाता है, पर उसे अच्छा भी लगता है। फिर हम एक सीन में देखते हैं जहाँ पर चेयर गन के कार पे था और गन के कार से निकलने की कोशिश कर रहा था। शायद गन ने कार लॉक कर दिया होगा। चेयर की ऐसी हरकतें देखकर गन चेयर से पूछता है क्या तुम जेलस हो? गन की बातों पे चेयर कहता है मैं कोई जेलस नहीं हूँ और ये जेलसी वाले फीलिंग्स लवर्स के लिए होते हैं, किसी इंटर्न के लिए नहीं। चेयर की बात सुनकर गन मुस्कुराने लगता है और चेयर से कहता है तो फिर तुम जेलस हो ही जाओ और हम सेंटर ऑफ अटेंशन बनने वाले हैं जब एक इंटर्न और एक कंपनी ओनर को सब एक कार में एक दूसरे के साथ देखेंगे। पर शायद गन और चेयर के बीच में रिकॉन्सिल हो जाता है, जिसके बाद गन उसे चेयर के घर पे रुकता है और चेयर की गेमिंग को देख रहा होता है। तभी गन चेयर से कहता है मुझे तुम्हारा आवाज़ बहुत ही पसंद है, जिसको सुनकर चेयर थोड़ा सा शर्मा जाता है और वो कहता है तो अब थोड़ा कमेंट पढ़ते हैं, क्योंकि वो लाइव पर था कि तभी लिम का एक फैन उसको कमेंट करता है कि वह और गन बॉयफ्रेंड्स है, पर चेयर तभी उसको डिनाई करके कहता है कि वो दोनों लवर्स नहीं हैं। पर इस कमेंट को देखकर चेयर का फेस शर्म की वजह से लाल हो जाता है और चेयर को ऐसे शर्माता हुआ देखकर गन बहुत खुश हो जाता है। ओके गाइस, spoiler में बस इतना ही। तो अगर इस वीडियो पसंद आए तो इसको एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Bye bye guys, good night.